नमस्कार किसान भाइयों तो किसान भाइयों, अभी गेहूं का बुआई होने वाला है। तो ऐसे में जितने भी गेहूं उत्पादक किसान भाई है, वो एक उलझन में है कि हम लोग कौन से गेहूं के वैरायटी का यूज़ करें जो कि हमको अधिक से अधिक उत्पादन दे और साथ ही साथ हमको उसमें कम मेहनत करने पड़े। तो आज मैं आपको टॉप फाइव ऐसे गेहूं का वैरायटी का नाम बताने वाला हूं जो कि आपको अधिक से अधिक उत्पादन भी देगा और आपको उसमें कम मेहनत भी करना पड़ेगा। तो ज़्यादा समय न गंवाते सीधे वीडियो की तरफ चलते हैं। तो किसान भाइयों, हमारा लिस्ट के पांचवा नंबर के गेहूं की वैरायटी है श्रीराम 303। इसके अवधि की बात करूं तो 100 से 120 दिन में फसल पककर तैयार हो जाते हैं। और इसके उपयोग, इसके विशेषता की बात करूं तो इसमें बहुत ही मजबूत कल्ला आता है और गिरने की समस्या नहीं रहता है। बीमारी जैसे ब्राउन ब्राउन रस्ट होता है वीट में, तो उस बीमारी के प्रति यह टॉलरेंस रहता है। और इसके उत्पादन क्षमता की बात करूँ तो ये 25 से 30 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन देता है। लिस्ट के चौथा नंबर का वैरायटी है Dbw दो सौ बावन और इसके अवधि की बात करूं तो ये 127 दिन में पककर तैयार हो जाता है और ये सभी राज्यों के लिए उपयुक्त है। और इसकी खास बात की बात करूं तो यदि आप इस गेहूं की वैरायटी में एक ही सिंचाई भी करते हैं तो आपका बहुत ही अच्छा उत्पादन मिलने वाला है, क्योंकि ये बहुत ही कम पानी चाहने वाला वैरायटी है। जिस एरिया में यदि सिंचाई की सुविधा नहीं हो, पूरी तरह से वर्षा पर डिपेंड है, उस एरिया के लिए ये वैरायटी बहुत ही बेस्ट रहने वाला है। और इसके उत्पादन की बात करूँ तो अच्छा खासा उत्पादन आ जाता है, लगभग 55 क्विंटल प्रति हेक्टेयर का तक उत्पादन देता है ये। लिस्ट का तीसरे नंबर की वैरायटी है Dbw एक सौ सत्तासी और ये मार्केट में करण वंदना के नाम से बिकता है। और इसके अवधि की बात करूं तो ये लगभग 120 दिन में पककर तैयार हो जाता है। और इसके खास बात बात करूं तो ये रोटी बनाने के लिए बहुत ही बेस्ट रहता है। और यदि आप लोग बेकरी कंपनी में भी यदि इसको सेल करना चाहते हैं, इस वैरायटी को जरूर लगाना। और इसको उत्पादन क्षमता की बात करूँ तो 75 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के तक ये उत्पादन देता है। और इसका और खास बात करूँ तो इसमें कल्ला भी बहुत अच्छा आता है और मजबूत भी रहता है कल्ला और, और थोड़ा बहुत टॉलरेंस भी रहता है डिसीज के लिए। लिस्ट के दूसरे नंबर के वैरायटी है श्रीराम 111 और ये जल्दी और देरी में दोनों दोनों समय आप इसका यूज़ कर सकते हैं बोने के लिए। और इसके विशेषता की बात करूं तो इसमें कम सिंचाई करना पड़ता है और कम पानी सिंचाई करने में अच्छा उत्पादन भी दे भी देता है। और इसके अवधि की बात करूँ तो ये 105 दिन में आपके फसल को तो पककर तैयार हो जाता है। और इसके उत्पादन क्षमता की बात करूँ तो आपको 26 क्विंटल प्रति एकड़ के रूप में आपको उत्पादन मिलेगा। तो ये बहुत ही बेस्ट है, जिस एरिया में यदि सिंचाई कम हो उस एरिया के लिए वैरायटी बहुत ही बेस्ट रहेगा। हमारा लिस्ट का पहला नंबर की वैरायटी है Dbw दो सौ बाईस और ये मार्केट में करण नरेंद्र के नाम से मिलता है। और ये भारत के उत्तरी क्षेत्र जैसे पंजाब हो गए, हरियाणा हो गए, जम्मू कश्मीर हो गए, इस एरिया के लिए बहुत ही बेस्ट है। और इसके फीचर से बात करूं तो ये एक सौ तिरालीस दिन में पककर तैयार हो जाते हैं। देर से बुआई करने वाला वैरायटी है और इसके खासियत के बाद रोटी बनाने के लिए बेस्ट है और इस फसल में चार सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। यदि आप चार सिंचाई करते हैं तो अच्छा से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। और इसको उत्पादन क्षमता की बात करूँ तो पैंसठ से बयासी क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक ये उत्पादन देता है। तो किसान भाइयों, ये था गेहूं के कुछ पांच ऐसे वैरायटी जिसका यूज़ करके आप लोग अधिक से अधिक उत्पादन लेकर मुनाफा कमा सकते हैं। तो आपको इस पांच वैरायटी में से कौन सी वैरायटी आपको अच्छा लगा और आपके एरिया में कौन सी वैरायटी ज़्यादा यूज़ होता है उसको कमेंट कर कर ज़रूर बताना और अपने सभी गेहूँ उत्पादक भाइयों के पास शेयर करना। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।